बच्चों का वेंटिलेटर खरीदा गया, HFNC खरीदी गई, मॉनिटर खरीदा गया, अनापसन अबदाम में और जब मैंने इस भरस्टाचार का खुलासा किया, तो मेरे मन में यह था कि सुरेश खन्ना जी एक वरिस्थ मंत्री हैं वो अपने अधिकारियों पर कारवाई करेंगे, वो इस भरस्टाचार का संग्यान लेंगे, लेकिन पिछले दो दिनों से, जिस प्रकार से उत्तर प्रदेश सरकार के वरिष्थ मंत्री सुरेश खन्ना जी इस भरस्टाचार को डिफेंड कर रहे हैं, मैं दावे के साथ कह सकत हूँ, दाल में काला नहीं, पूरी की पूरी दाल काली है, भरस्टाचार का हिस्सा, अधिकारी से लेके मंत्री और सरकार के बड़े-बड़े लोगों तक पहुंच रहा है, इसलिए प्रदेश सरकार के मंत्री लगतार डिफेंड कर रहे हैं इस भरस्टाचार को, और इंगित करता है कि इनी इनी कमपनियों से आप खरीद कीजिए और जिस कमपनी से इंगित करता है खरीद करने के लिए वो कमपनी महारास्ता में ब्लैक लिस्टेड है और वो कमपनी बिहार के ब्रस्टाचार में फसी हुई है ऐसी कमपनी से खरीद करवाता है अलोग कुमार ज कहते हैं आप संत्रे और सेब के दामों की तुलना कर रहे हैं आप संत्रा और सेब की तुलना कर रहे हैं अब मैं संत्रा और सेब की तुलना आज आप लोगों के सामने करना चाहता हूँ मैं एक एक करके बता रहा हूँ कि यह आलोक कुमार का ट्वीट है और अपने इस ट्वीट में क्या कह रहे हैं वो कि कह रहे हैं सेब और संत्रा यह कह रहे हैं कि जो मॉडल यूपी सरकार ने खरीदा है सत्रा लाक रुपए में दरसल वो अच्छा मॉडल है और इसलिए इसका डाम महंगा है यह मॉडल पढ़ लीजेगा आप यह मॉडल है ड्रैगर वर्क कंपनी का सवीना 300 और यह मॉडल सत्रा लाक रुपए में खरीदा है यह आलोक कुमार ट्वीट करके बता रहे हैं मैं नहीं बता रहा हूँ अब आजाईए यही सेम मॉडल उत्तर प्रदेश का प्रतिस्थित अस्पताल के जी एमसी यह देखिए सवीना 300 मॉडल यह ओर लेकर जाईए और आ केजी एमसी उत्तर प्रदेश का प्रतिस्थित अस्पताल लखनव में इस्थित अस्पताल यह केजी एमसी यही मॉडल खरीद रहा है 10,23,200 रुपए में और यह 50 पीस की खरीद कर रहे हैं केजी एमसी वाले 50 पीस वही मॉडल जो आलोक कुमार कह रहे हैं कि आप सेब और स संत्रे का मामला नहीं है भरस्ताचार के बटवारे का मामला है यह 17 लाक में जो आप खरीद रहे हो आप ही का अस्पताल केजी एमसी लखनों में इस दस लाग तेईस अजार में खरीद रहा है नमबर एक उसके बाद इन्होंने तमाम चीजों की खरीद की और इसमें जिन जिन कमपनियों से खरीद की है उनकी डीटेल है और मैं यह सामान उत्तर प्रदेश सरकार ने कितने में खरीदा और मार्केट में कितने में खरीदा गया वो एक एक करके बता रहा हूँ इसके और इसके साथ के देता है देखे सहारन पुर में हीमो डायलेसिस मसीन एक खरीदी जाती है ध्यान से सुनियेगा आप लोग यह हीमो डायलेसिस मसीन तेरा लाख बानवे हजार रुपए में खरीदी जाती है और जब आप इसको मार्केट में खोशते हैं कि यह मसीन कितने की है तो यह मसीन पांच लाख रुपए में अविलेबल सेम मॉडल पांच लाख रुपए में अगर आपको वेफ साइट पे जाके मार्केट में इसको सर्च करना हो कि यह मसीन हमें चाहिए तो पांच लाख रुपए में यह मसीन आपको मिल जाती है जो सहारन पुर में आलोग कुमार जी खरीद रहे हैं तेरा लाख रुपए में आगे बढ़ते हैं नम्बर एक हो गया नम्बर दो हार्मोनल एनलाइजर यह हार्मोनल एनलाइजर सहारन पुर में खरीदा जाता है 49,97,000 रुपए में यह 49,77,000 उपय में और जब यह हार्मोनल एनलाइजर आप मार्केट में सर्च करते हैं जाके वेबसाइट पे सर्च करते हैं जाके ऑनलाइन सर्च करते हैं तो यह आपको कितने में मिलता है? 10,50,000 उपय में पांच-पांच गुने का भरस्टा चार इतनी दलाली चल रही है आगे मैं दिखाता हूँ आपको इसमें तीसरा आइटम है नमबर तीन का आइटम है आटी पीसी आर मसीन और आटी पीसी आर मसीन सहारनपूर में खरीदी जाती है 47,89,708 रुपए में 47,89,708 रुपए में और जब ये मसीन मार्केट में आप खोशते हैं तो आपको मिल जाती है 15,00,000 रुपए में आगे आईए आप इसमें एक सामान है आटमेटिक टीसू प्रोसेसर ये मिल रहा है बांदा में एक मेडिकल कॉलेज के लिए इन्होंने खरीदा 56,40,400 रुपए में 56,40,400 रुपए में और जब आप इसको बाजार में खोज रहे हैं तो ये 4,19,000 माल लिजी बहुत हाई मॉडल आप खरीदें खरीदेंगे तो कितना मेंगा मिल जाएगा कितना मेंगा मिल जाएगा फिर मंत्री जी ने दो दिन से सुरेश खन्ना जी का जो बयान आ रहा था मुझे हसी आ रहे थी उनके उपर कैसे बोल रहे हैं मंत्री जी कहां से आकड़े ला रहे हैं भ्रेस्टा चार का हिस्सा किसको किसको मिला है कितनी दलाली खाओगे समसान में दलाली खाई, लकड़ी के नाम पे करोना की जाच के नाम पे दलाली खाई, आकसीजन के नाम पे दलाली खाई, वेंटिलेटर के नाम पे दलाली खाई, अस्पताल में भर्ती के नाम पे दलाली खाई, एम्बुलेंस के नाम पे दलाली खाई इतने आइटम मैंने बता दिये इसमें दलाली और ब्रस्टाचार किया अब मैं आपको बता रहा हूँ कि दिल्ली में उन्होंने कहा कि जो हमने सस्ते में खरीदा दिल्ली ने महंगे में खरीदा दिल्ली सरकार के ओर्डर और यूपी गौवर्मेंट जो खरीद रही है उसका मैं दिखाता हूँ बाइपेप मसीन नमबर एक ओर्डर दिखाईए बाइपेप मसीन यह दिल्ली गौवर्मेंट की खरीद का ओर्डर है बाइपेप मसीन का और ये बाई पैप मसीन हमने खरीदा है 250 की संख्या में और ये बाई पैप मसीन 62,000 प्लस GST 69,440 रुपए में ये देखिए आप और उत्तर प्रदेश की सरकार ने यही बाई पैप मसीन 2,73,000 रुपए में खरीदा है ब्लैक लिस्टेट कंपनी से खरीदा है मौडल सेम है ये आप देखिए और मंत्री जी को जाके दिखाईए दिल्ली की सरकार ने 79,000 में जो समान खरीदा वो समान उत्तर प्रदेश की सरकार ने 2,73,000 रुपए में खरीदा और इसका बाकाइदा आडर किया आलोक कुमार ने ये है सेब और संतरा हेज़िए फेन सी का रडर निकाल लिये दिल्ली सरकार का उपर ही ऐसे है पहला पना है हेज़ फेन सी हेज़िए हेन सी हमने खरीदा है 2,32,000 रुपए में ये उसका रडर है साव पीस हमने खरीदा है दिल्ली ग Warren Zealand ने और इननोंने खरीदा है दो लाख फिक्यावन हजार रुपए में ये HFNC का हो गया तीसरा समान निकाल लिए नियो नेटल वेंटिलेटर नियो नेटल वेंटिलेटर उत्तर प्रदेश की सरकार खरीद रही है सुरेश खन्ना जी खरीद रहे है 22 लाख रुपए में और कई जगह तो 49 लाख और 35 लाख में खरीदा गया है और हम उसको खरीद रहे हैं 12 लाख रुपए में ये दिल्ली सरकार के दिल्ली गॉवर्मेंट का ओडर है देखिए आप चौथा आइटम निकाली है पेसेंट मॉनिटर सबसे उपर ही है मेरे ख्याल से ये हमने खरीदा है quantity है इसकी 300 और हमने खरीदा है 63,000 रुपए में और उत्तरक्रदेश की सरकार ने खरीदा है 95,200 रुपए में ये सेब और संत्रा ये सेब और संत्रा है ये भरस्टा चार है तो मैं पूछना चाहता हूँ आदितनाजी से मैं पूछना चाहता हूँ उत्तर प्रदेश की सरकार से मैं पूछना चाहता हूँ सुरेश खन्नाजी से कि समसान में दलाली खाने वालों के हाथों में हमारे बच्चों की जिंदगी कैसे सुरक्षित हो बताओ आप हर चीज में आप लोग भरस्टाचार कर रहे हो प्रभुस्री राम के मंदिर के नाम पर खरीदी गई जमीन में घोटाला करते हो भरस्टाचार करते हो पहली लहर में आक्सीमीटर, थर्मोमीटर, आक्सीजन की खरीद में घोटाला करते हो दूसरी लहर में समसान की लकणियों के नाम पे घोटाला करते हो एम्बुलेंस के नाम पे घोटाला करते हो जाच के नाम पे बेड के नाम पे घोटाला करते हो और तीसरी लहर की तैयारी के नाम पर ये करोडो करोड रुपए का ब्रस्टाचार करते हो सुरेस खनाजी आपको और आपकी सरकार को अपने चेहरे पे कालिक लगाके जनता के बीच घूमना चाहिए जिससे उत्तर प्रदेश के लोग पहचान सके तलाल कौन है भरस्टाचारी कौन है और बच्चों की जिंदगी के साथ उत्तर प्रदेश के लोगों के स्वास्थ के साथ खिलवार कौन कर रहा है ये मुझे पूरा कागज मुझे आपके सामने रखना था क्योंकि दो दिन से इस पे अलग-अलग तरह के जूटी सफाईयां आ रही थी इसलिए मैंने सारे काथजाद आपके सामने रखने आपके कोई प्रस्व हो तो आप पूछ से अब ये आप सरकार से पूछे लेकिन मैं ऐसा मानता हूँ कि ये पूरे दुनिया में बच्चों के उपर इसका प्रभाव पड़ेगा इस प्रकार की रिसर्च आ रही और उसके हिसाब से ही तैयारी सरकारों को करना चाहिए सवाल सरकार की तैयारी करना चाहिए इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है लेकिन उस तैयारी के नाम तो पीके रखा था